बच्चों, हम पढ़ेंगे कक्षा पाँच का पाठ ग्यारह, चावल की रोटियाँ जो एक नाटक है और जिसमें कुछ पात्र हैं जिनके बारे में हम जान लेते हैं कि कौन कौन इसमें हैं। तो इन पात्रों का परिचय इस प्रकार है। कोको है इसमें जो आठ साल का एक बर्मी लड़का है और कुछ मोटा है। नीनी है जो नौ साल का बर्मी लड़का है, जो कोको का दोस्त है। और तिनसु आठ साल का बर्मी लड़का, ये भी एक कोको का दोस्त है। मिमी सात साल की बर्मी लड़की है जो कोको की दोस्त है। उबातुन जनता की दुकान का प्रबंधक है। इसका अभिनय कोई लंबे कद का लड़का नकली मूछें चश्मा लगाकर कर सकता है। यानी कि अगर आप इसमें एक नाटक बनाना चाहें अपनी क्लास के बच्चों के साथ मिलकर तो बना सकते हैं। देखिए इसकी स्टोरी क्या है। <clears throat> एक सादा सा कमरा है जो वहाँ की जो लोकेशन है, जो जगह की। दीवारों पर बाँस की चटाइयाँ हैं, एक दीवार के सहारे रखी अलमारी अलमारी के ऊपर एक रेडियो, फिर चाय की केतली, उसमें कुछ कप, खाली गुलाब का फूलदान, ये सब रखा हुआ है। कमरे के बीच में फर्श पर एक चटाई बिछी हुई है, जिसके ऊपर कम ऊंचाई वाली गोल मेज़ रखी है। दो दरवाजे, एक दरवाज़ा पीछे की ओर खुलता है और दूसरा किनारे की ओर खुलता है। ठीक है? और पक्षियों के चहचहाने के साथ साथ पर्दा उठता है। दूर कहीं मुर्गा बाग देता है, कुत्ता भौंकता है, कहीं प्रार्थना की घंटियाँ बजती हैं। कोको आता है जमाई लेकर अपने को सीधा करता है। तो इन सब चीज़ों से पता चल रहा है कि जो वक्त है वो सुबह का है। सुबह के वक्त का ये सीन है। फिर क्या होता है? देखिए कोको जमाई लेता हुआ माता पिता धान लगाने उनके खेत में चले गए हैं। जब तक माँ खाना बनाने के लिए लौट कर नहीं आती, मुझे घर की देखभाल करनी है। हम्म देखता हूँ माँ ने नाश्ते में मेरे लिए क्या बनाकर रखा है। तो कौन बोलता है ऐसा? कोको। अब वो देखता है, अलमारी की तरफ़ जाता है, उसे खोल कर देखता है तो वहाँ पर एक तस्तरी रखी है जिसको वो निकालता है तो उसमें क्या रखी हुई हैं? चार चावल की रोटियाँ, जो कि उसको बेहद पसंद हैं। और उन्हें देखकर वो खुश हो जाता है और अपने होठों पर जी फिराता है। <clears throat> कोको कहता है, आहा, मज़ा आ गया, चावल की रोटियाँ मेरी मनपसंद चीज़। वो पेट मलता हुआ रोटियों को मेज पर रखता है और बैठ जाता है। कोको कहता है, आज तो डटकर नाश्ता होगा। और वो रोटी उठाकर जैसे ही मुँह में डालने लगता है, तभी क्या होता है, दरवाजे पर एक आहट होती है।
तो कौन आया हुआ है दरवाजे पर अब? नीनी, जो कोको का दोस्त है। कोको, ए कोको, दरवाज़ा खोलो, मैं हूँ नीनी। वो आवाज़ लगाता है। कोको एकदम से घबरा जाते कि गज़ब हो गया, ये तो भुक्कड़ नीनी है। अब उसकी रोटियाँ उस पर उसकी नज़र पड़ेगी तो वो ज़रूर इन्हें मांगेगा। अब वो क्या सोचता है कि उसके आने से पहले मैं उनको छुपा दूँ। अब वो दरवाज़ा खोलता है, नीनी दरवाज़ा खोलने के बाद आता है, वो कहता है, तुमने इतनी देर क्यों लगा दी दरवाज़ा खोलने में? अब <clears throat> हाँ वो सोच, कह रहा होता है कि तुम इतनी देर क्यों लगा रहे हो? कोको सोच रहा होता है कि मैं इन रोटियों को कहाँ छिपाऊँ कहाँ छिपाऊँ, फिर वो रेडियो की तरफ़ जाता है, फिर तस्त्री को रेडियो के पीछे छिपा देता है, फिर ज़ोर से तभी कहता है उसको कोको को कि नीनी को कि आता हूँ, आओ। तो वो फिर दरवाज़ा खोलता है, फिर कहता है, आओ नीनी अंदर आओ। नीनी अंदर आ जाता है। फिर क्या होता है? नीनी उससे पूछता है कि दरवाज़ा खोलने में इतनी देर क्यों लगाई? वो कहता है कि नहीं नहीं, कुछ खास नहीं अभी अभी मैंने नाश्ता किया है और मुँह धोने लगा था। बोलो सुबह सुबह कैसे आना हुआ? नीनी कहता है, क्या? यह मत कहना कि तुम भूल गए थे, परीक्षा के बारे में रेडियो पर खास सूचना आने वाली है। अब कोको कहता है, लेकिन तुम्हारे घर भी तो रेडियो है। तो नीनी कहता है, वो ख़राब हो गया, इसलिए सोचा तुम्हारे रेडियो पर सुनूँगा। नीनी मेज के पास बैठ जाता है। अब नीनी जो है वो रेडियो उठाकर, वो कहता है कि रेडियो उठाकर यहीं ले आओ, ताकि हम आराम से लेटे लेटे सुन सकें। कोको कहता है, नीनी, हमारे रेडियो में भी कुछ खराबी है। वो क्यों झूठ बोलता है? क्योंकि उसने तो रोटियाँ रेडियो के पीछे ही छुपाई थी। नीनी कहता है, आओ कोशिश करके देखें, उठाकर ले आता हूँ। नीनी अलमारी की तरफ़ जाने लगता है रेडियो उठाने तो कोको घबरा जाता है कि नहीं नहीं, इसे मत छूना, छुएगा तो छुओगे तो क्या हो जाएगा, करंट लगेगा। नीनी एकदम से रुक जाता है। नीनी कहता है, फिर मैंने तो इसे छू ही लिया था भाई, मैं वह खबर ज़रूर सुनना चाहता हूँ, तीनशू के घर जाता हूँ, तुम आओगे? कोको कहता है, नहीं, अच्छा फिर मिलेंगे। अब उसके तो मन की हो गई। नीनी तेज़ी से बाहर निकल जाता है। कोको एकदम गहरी लंबी सांस लेता है कि चलो बाल बाल बचे, अब चलकर नाश्ता किया जाए, मेरे तो पेट में अब चूहे दौड़ने लगे। कोको तस्ती उठाकर मेज पर लाता है और एक रोटी उठाकर वो खाने लगता है। तभी क्या होता है, दरवाजे पर फिर से आहट होती है। कोको तस्ती नीचे रखता है, जाने अब कौन आ टपका। मिमी, मिमी, कोको दरवाज़ा खोलो, मैं हूँ मिमी। कोको, बाप रे, ये तो मिमी है, उसे चावल की रोटियाँ मेरी तरह बहुत अच्छी लगती हैं और वह हमेशा भूखी होती है, मुझे रोटियाँ अब छिपा देनी चाहिए, लेकिन कहाँ? वह तो कुछ खाने की चीज़ ढूँढने में के लिए घर सारे कमरे की तलाशी ले लेगी।
अब क्या होता है? मिमी दरवाज़ा खटखटा रही है लगातार, कोको दरवाज़ा खोलो, इतनी देर क्यों लगा रहे हो? कोको सोचता है, मैं रोटियाँ कहाँ छुपाऊँ? वो कमरे में चारों तरफ़ देखता है और फूलदान के अंदर वो उसको छुपा देता है। अब कोको जो फूलदान में रखी तस्तरी रखकर उसमें दरवाज़ा खोलता है, मिमी कागज़ में लिपटा हुआ एक बंडल उठाए कमरे में आती है। अब मिमी उसको बोलती है कि दरवाज़ा खोलने में इतनी देर क्यों लगा दी? कोको कहता है, मैंने अभी भी नाश्ता किया था और मुँह धोने लगा था, आओ बैठो। अब वो उससे भी झूठ बोलता है। कोको और मिमी मेज के दो इर्द गिर्द यानी आसपास बैठ जाते हैं। तो मिमी कहता है, मुझे अभी भी तुम्हारे माता पिता मिले। तुम्हारी माता जी ने कहा कि तुम्हारे लिए चावल की रोटियाँ रखी हैं। अब मिमी कहती है कि मुझे अभी अभी तुम्हारे माता पिता मिले, तुम्हारी माता जी ने कहा कि तुम्हारे लिए चावल की कुछ रोटियाँ रखी हैं, मैंने सोचा। अब कोको जो है कहता है, चावल की रोटियाँ? हाँ थी तो, लेकिन मैंने सब खा ली। झूठ बोलता है उसको। मिमी कहती है, एक भी नहीं बची। कोको, नहीं सॉरी मिमी, मैंने सब खा ली और अपने पेट पर हाथ मलता है। पेट एकदम भर गया है, लगता है आज तो दोपहर का खाना भी नहीं खाया जाएगा। मिमी कहती है, बहुत बुरी बात है, मेरी माँ ने केले के पापड़ बनाए थे, मैंने सोचा तुम्हारे साथ बांट कर खाऊँगी और मैं चार पापड़ लाई हूँ, दो तुम्हारे लिए दो अपने लिए। सोचा था तुम्हारी चावल की रोटियाँ और मेरे मोटे पापड़, दोनों का बढ़िया नाश्ता रहेगा। मिमी कागज़ का बंडल खोलती है और पापड़ निकालती है। वह उन्हें एक तस्तरी में डालकर मेज पर रखती है। मिमी कहती है, गर्मा गर्म और स्वादिष्ट भी। तुम्हारी भी क्या बदकिस्मती है कि तुम्हारा पेट बिल्कुल भरा हुआ है और तुम अब कुछ भी नहीं खा सकते। तो कोको कहता है, पापड़ देखकर वो जीभों पर हाथ फेरता है और अपने आप में कहता है कि मैंने तो बड़ी गलती की जो उसे बताया कि मेरा पेट भरा हुआ है, लेकिन मैं समझता हूँ कि वह चारों पापड़ खा तो नहीं सकेगी। उसको लगता है शायद दो मेरे लिए छोड़ी जाए। मिमी जो है एक पापड़ उठाती है कि और उसको बोलती है कोको को कि क्या इन्हें निगलने के लिए चाय है? कोको कहता है हाँ हाँ अलमारी पर है, मैं ले आता हूँ। कोको चाय की केतली और दो कप उठा लाता है। मिमी एक कप में चाय डालती है। मिमी कहती है, तुम तो चाय पियोगे नहीं, तुम्हारा तो पेट भरा होगा। कोको अपने आप में सोचता है, मेरा पेट भूख से गुड़गुड़ कर रहा है, भगवान करे मिमी को यह गुड़गुड़ ना सुनाई दे। अब मिमी पापड़ खाते हुए, यह कैसी आवाज़ है जो उसके पेट में से आ रही थी गुड़गुड़ की? तो कोको कहता, आवाज़ कैसी आवाज़? मिमी कहती है, हल्की सी गड़गड़ाने की आवाज़। यह फिर सुनी, फिर हुई, सुना तुमने? कोको उसको छुपाता है, कहता है, यह यह तो हमारे घर पे चूहा आ गया था, वो ये आवाज़ करता है। फिर उसका दरवाज़ा बजता है। कोको कहता है, अब कौन आ गया? तिनसू, मैं हूँ तिनसू। कोको उठने लगता है।
मिमी कहती है, तुम बैठे रहो, आराम करो, तुम्हारा पेट बहुत ज़्यादा भरा हुआ है, मैं खोलती हूँ। मिमी दरवाज़ा खोलती है, तिनसु गेंदे के फूलों का गुच्छा लिए हुए आता है। तिनसु कहता, आहा, मिमी भी यहाँ है। मिमी, आओ तिनसु। फिर तिनसु कहता है मेज के पास आकर, हेलो कोको, क्या क्या बात है, तुम्हारी तबीयत ठीक नहीं है क्या? कोको कहता है, हेलो तिनसु। मिमी और तिनसु मेज के पास बैठ जाते हैं। मिमी तिनसु से <clears throat> कहती है, वह ठीक है, बस नाश्ते में चावल की रोटियाँ जो उसने ज़्यादा खा ली थी। तिनसु जो है वो केले के पापड़ों की तरफ देखकर कहता, आहा, केले के पापड़। अब मिमी कहती है, मैं कोको के लिए भी ले आई थी, लेकिन चूंकि उसका पेट एकदम भरा हुआ है तो तुम इसे ख़त्म करने में मेरी मदद करो। तिनसु कहता है, नेकी और पूछ पूछ, यानी ये भी कोई पूछने वाली बात है, तुम्हारी माँ गाँव में सबसे बढ़िया पापड़ बनाती है। अब तिनसु एक पापड़ उठाकर खाने लगता है। मिमी उसके लिए कप में चाय डालती है। मिमी कप देखकर, ये हेलो चाय के साथ खाओ, उसको कप देकर बोलती है। तिनसु कहता है चाय की चुस्कियाँ लेकर, बहुत बढ़िया चाय है, मेरी खुशकिस्मती जो मैं इस वक्त यहाँ आ गया। कोको अपने आप में सोच रहा है, तुम्हारी खुशकिस्मती और मेरी बदकिस्मती। मिमी और तिनसु एक एक पापड़ खा लेते हैं और दूसरा मिमी उठाती है। अब मिमी, ये लो तिनसु एक और खाओ। तिनसु कहता है, नहीं मेरे लिए तो एक ही काफ़ी है। मिमी कहती है, आधा तो ले लो, दूसरा आधा मैं खा लूँगी, एक कोको के लिए रहा, शाम को खा लेगा। तिनसु कहता है जोर डालती हुई, हो तो ले ले। वो कहता है कि जो इतना तुम जोर डाल रही हो, इतना जिद कर रही हो, तो चलो एक ले लेता हूँ। कोको कहता है चलो एक तो मेरे लिए छोड़ रहे हैं, मैं भूख से मरा जा रहा हूँ। तिनसु कहता है ये आवाज़ कैसी है जो उसके पेट में से आ रही थी कोको की। मिमी कहती है यहाँ एक बड़ा चूहा घुस आया है। कोको कहता है कि ये आवाज़ वही करता है। तिनसु कहता है कि ऐसा लगा है किसी का पेट भूख से गुड़गुड़ा रहा है। तिनसु और मिमी पापड़ ख़त्म करते हैं। अब मिमी कहती है अच्छा ये फूल कैसे हैं? तिनसु कहता है ओह मैं तो भूल ही गया था, मेरी माँ ने कहा है कि कोको की माँ ने कल दुकान से एक फूलदान खरीदा था, उन्होंने ये फूल उस फूलदान में रखने के लिए भेजे हैं। अब वो इधर उधर ढूंढता है कि वो फूलदान कहाँ पर रखा हुआ है। अलमारी के ऊपर फूलदान दिखाई देता है, वह रहा फूलदान अलमारी पर। मिमी मुझे दो, मैं इसे फूलदान में रखाती हूँ। तिनसु उसके हाथ में से फूल लेता है और वो उठने लगती है। तभी कोको एकदम घबरा कर बोलता है नहीं नहीं मिमी, क्योंकि उसने तो वहाँ पर रोटियाँ छुपाई हुई थी चावल की। मिमी कहती है तुमने तो मुझे डरा ही दिया, क्या बात है? कोको कहता है ये फूल, ये फूल मेरी माँ को इस फूल से एलर्जी है, जब भी वो ये फूल देखती है उसके जिस्म में फुंसियाँ निकल आती हैं। तिनसु कहता है ओहो मुझे इस बात का पता नहीं था, खैर मैं इन फूलों को वापस ले जाऊंगा।
कोको फिर चैन की सांस लेता है और सोचता है, मुझे अपनी रोटियों को बचाने के लिए कितने झूठ बोलने पड़ेंगे। फिर दरवाजे पर आहट होती है, कोको कहता है, कौन? उबातुन, मैं हूँ दुकान का मैनेजर उबातुन। मिमी कहता है, कोको से मिमी कहती है, तुम उठ, उठो, मत उठो, कोको मैं खोलती हूँ दरवाज़ा। फिर ज़ोर से, अभी आई उबातुन चाचा। उबातुन नीला फूलदान लिए आ रहा है। उबातुन, हेलो बच्चों, मेज की तरफ़ देखता है और लगता है छोटी मोटी पार्टी चल रही है। तो मिमी कहती है, आओ चाचा आओ। उबातुन जो था वो भी मेज के पास बैठ जाता है। अब मिमी कहती है चाय लेंगे आप? उबातुन चाचा कहते हैं, कोई ऐतराज़ नहीं, बहुत बहुत शुक्रिया। मिमी अलमारी की तरफ़ जाकर कप ले आती है और एक कप चाय उसमें डाल करके वो उबातुन को दे देती है। उबातुन चाय की चुस्कियाँ ले रहे हैं, क्या मज़ेदार चाय है, खुशबूदार ताजगी वाली चाय। तिंशु पूछता है, चाचा आपने नाश्ता कर लिया है? उबातुन कहता है, अभी नहीं किया, मैं सोच रहा था किसी की दुकान पर रुक कर कर लूँगा। मिमी कहती है, चाय की दुकान पर जाने की क्या ज़रूरत, आप ये पापड़ ले सकते हैं। उबातुन, लेकिन मैं तुमसे किसी का हिस्सा नहीं मारना चाहता। तो तिंशु बोलता है, कोई नहीं बात चाचा, हम सबके लिए, हम सबके तो पेट भर गए हैं। उंगली से गले को छूता है कि यहाँ तक हमारे पेट भर गए हैं। अब उबातुन कहता है, बहुत बहुत शुक्रिया। अरे ये आवाज़ कैसी है? तिंशु कहता है, ये चूहे की आवाज़ है, अक्सर ये आवाज़ करता रहता है। उबातुन कहता है, मुझे लगा किसी का पेट भूख से कुलबुला रहा है। उबातुन पापड़ खाकर उठाकर खाने लगता है। उबातुन, कोको तुम आज चुप हो, तबीयत तो ठीक है? कोको कहता है, कुछ नहीं चाचा, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। <clears throat> मिमी कहती है, उसका पेट बहुत भरा हुआ है, नाश्ता बहुत डटकर किया है। उबातुन पापड़ ख़त्म करके हाथ से मुंह पोंछता है। उबातुन कहता है, कोको तुम्हारी माँ हमारी दुकान से एक फूलदान लाई थी। उधर उधर देखता है फिर कि हाँ वो रहा फूलदान। अब कोको फिर घबरा जाता है कि क्यों, फूलदान का क्या करना है? उबातुन कहता है कि तुम्हारी माँ ने नीला फूलदान मांगा था, उस वक्त मेरे पास वह रंग नहीं था, इसलिए वह गुलाबी ही ले आई। अब उनके जाने के बाद मुझे एक नीला फूलदान मिल गया, हुँ? तो मैं उसे बदलने आया हूँ। अब उबातुन अलमारी के पास जाकर गुलाबी फूलदान उठा लेता है और उसकी जगह नीला फूलदान रख देता है। अब उबातुन कहता है कोको से, मुझे यकीन है तुम्हारी माँ नीला फूलदान देखेंगी तो बहुत खुश होंगी। अब मैं चलूँगा, शुक्रिया और गुड बाय। मिमी तिंसु भी क्या बोलते हैं, गुड बाय चाचा। अब कोको बोलता है फिर बेचारा गुड बाय चाचा, और अपने मन में सोचता है गुड बाय मेरी चावल की रोटियाँ। यानी इस फूलदान के साथ उसकी वो चावल की रोटियाँ भी चली जाती हैं जिन्हें बेचारा वो सबसे छुपा रहा था। हम्म तो देखो बच्चों, अगर वो उनको ना ही छुपाता अपने दोस्तों से तो उसको चावल की रोटियाँ भी खाने को मिलती। अगर वो शेयर करके खाता सबके साथ ना, बांट कर खाता तो उसको केले के पापड़ भी खाने को मिलते, उसको एंजॉय करने को मिलता अपने दोस्तों के साथ, है ना? लेकिन उसने ऐसा नहीं किया तो उसको उसकी सज़ा मिली और उसको उसकी चावल की रोटियाँ भी नहीं मिली।